Hello friends, welcome to study news. आज है चौबीस जून। एग्ज़ाम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। So let's start. पहला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है बीस जून, बी इक्कीस जून, सी बाईस जून और डी तेईस जून। संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस तेईस जून को मनाया जाता है, तो आंसर ऑप्शन डी सही होगा। यह दिवस तेईस जून को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि महासभा ने इसी दिन को सार्वजनिक सेवा के संकल्प को अपनाया था। आज ही के दिन विधवा दिवस भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, किस कंपनी ने कोविड नाइन्टीन की नई दवा फैबीफ्लू लॉन्च की है? ऑप्शन ए है ग्लेनमार्क, ऑप्शन बी है डॉक्टर रेड्डीज लैब, सी है सिप्ला, डी है बाइकॉन फार्मा। अभी हाल ही में ग्लेनमार्क कंपनी ने कोविड नाइन्टीन की नई दवा फैबीफ्लू लॉन्च की है, तो इसका आंसर ए सही होगा। फैबीफ्लू हल्के और मध्यम कोविड नाइन्टीन रोगियों के उपचार के लिए भारत की पहली ओरल एंटीवायरल दवा है। ग्लेनमार्क भारत की पहली कंपनी थी जिसे कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए एंटीवायरल गोलियों की स्वीकृति प्राप्त हुई थी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने महिला सशक्तिकरण के लिए निष्ठा विद्युत मित्र योजना शुरू की है? ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल, B Telangana, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य में मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने महिला सशक्तिकरण के लिए निष्ठा विद्युत मित्र योजना शुरू की है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी सही होगा, मध्य प्रदेश। इस योजना में ग्राम पंचायत स्तर पर महिला स्व सहायता समूह निष्ठा विद्युत मित्र के रूप में काम करेंगे। निष्ठा विद्युत मित्र योजना के तहत महिला स्व सहायता समूह उपभोक्ताओं को ऑनलाइन भुगतान करने के लिए प्रेरित करेंगे। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने ऑनलाइन क्लास पर प्रतिबंध लगा दिया था। मध्य प्रदेश ने ही हाल ही में जीवन शक्ति योजना भी चलाई थी, जिसमें महिलाएं ग्यारह रुपये में मास्क बनाएंगी और कौशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना भी शुरू की गई थी। इस समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं और गवर्नर लालजी टंडन हैं। अगला प्रश्न है, किस देश ने गैर अप्रवासी वीज़ा स्थगित किया है? ऑप्शन ए है France, B America, C Germany, D Canada. हाल ही में अमेरिका ने गैर अप्रवासी वीज़ा स्थगित कर दिया है। यू एस राष्ट्रपति ने गैर अप्रवासी वीज़ा स्थगित किया है जिसमें H one B visa, H four visa, L one visa पर रोक लगा दी है। यह रोक इकतीस दिसंबर तक लगी होगी। अगला प्रश्न है, पाँच सौ साल पुराना मंदिर किस नदी में खोजा गया है? ऑप्शन ए है गंगा नदी, बी महानदी, सी यमुना नदी, डी नर्मदा नदी। पाँच सौ साल पुराना मंदिर महानदी में खोजा गया है। इस मंदिर को उड़ीसा के कटक जिले में खोजा गया है, जो डेढ़ सौ साल से डूबा हुआ था। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा प्रेशेना ग्लेशियर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है Germany, B Italy, C France, D Canada. हाल ही में चर्चा में रहा प्रेशेना ग्लेशियर इटली में स्थित है, तो इसका उत्तर बी इटली सही हो जाएगा। यह ग्लेशियर इटली के अल्पाइन पहाड़ों पर स्थित है, जो तेज़ी से पिघल रहा है। हाल ही में इसे सफ़ेद रंग के कपड़ों से ढका जा रहा है। यह कपड़ा सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट करेगा। ये ग्लेशियर उन्नीस सौ तिरानवे से अब तक एक बटा तीन, एक तिहाई पिघल चुका है। सातवां प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा थ्री गोर्जेस डैम किस देश में स्थित है? ऑप्शन ए है सिंगापुर, बी चीन, सी जर्मनी, डी रूस। हाल ही में चर्चा में रहा थ्री गोर्जेस डैम चीन देश में स्थित है। यह दुनिया का सबसे बड़ा बांध है। यह चीन के दक्षिणी भाग में स्थित अस्सी साल पुराना बांध है। इस बांध के टूटने का खतरा मंडरा रहा है। इस बांध की लंबाई दो हज़ार तीन सौ पैंतीस मीटर है। आठवां प्रश्न है, भारत के किस देश में स्थित उच्चायोग के कर्मचारियों की संख्या में कमी करेगा? ऑप्शन ए है Pakistan, B Nepal, C China, D Bangladesh. Bharat Pakistan में स्थित उच्चायोग के कर्मचारियों की संख्या में कमी करेगा। यह कमी भारतीय उच्चायोग के साथ हाल ही में हुए दुर्व्यवहार के कारण होगी। नौवां प्रश्न है, इनमें से किसने विशेष निवेश मंच का खाद्य प्रसंस्करण food processing edition of the exclusive investment forum launch किया है? ऑप्शन ए है Harsimrat Kaur Badal, B Smriti Irani, C Prakash Javadekar, D captain Amarinder Singh. तो हाल ही में हरसिमरत कौर बादल ने विशेष निवेश मंच का खाद्य प्रसंस्करण food processing edition of the exclusive investment forum launch किया है। आखिरी प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने छह सौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति वाले मैगलेव वाहन का सफल परीक्षण किया है? ऑप्शन ए है सिंगापुर, बी चीन, सी जर्मनी, डी डेनमार्क। हाल ही में चीन ने छह सौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलने वाले मैगलेव वाहन का सफल परीक्षण किया है। मैगलेव वाहन प्रणाली का विकास चीन के एडवांस्ड रेल ट्रांजिट कार्यक्रम में विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक महत्वपूर्ण परियोजना है। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.